Baladiya exam हो जाने के बाद जब आप पास हो जाते हैं उसके बाद आपका कार्ड जो है वो इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल हो जाता है। आप उसको किस तरीके से डाउनलोड करेंगे इस वीडियो में आपको उसकी पूरी जानकारी मिलेगी। कंप्यूटर के थ्रू और मोबाइल के थ्रू आप डाउनलोड कर सकते हैं। मोबाइल पे भी आपका सेम प्रोसीजर आपने फॉलो करना है और कंप्यूटर पे भी आपका वही सेम प्रोसीजर फॉलो करके आप अपना कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके प्रिंट आउट रख सकते हैं इमरजेंसी के लिए। जब तक आपका कार्ड आपके पास नहीं आ जाता, काम कर सकते हैं उस कार्ड के प्रिंट आउट के ज़रिए। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से वो आप कार्ड डाउनलोड करेंगे इलेक्ट्रॉनिकली। वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं बनाता रहता हूं आपके लिए। मैंने गूगल ब्राउज़र ओपन कर रखा है, आपके स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। आपने लिखना है बलदी ऐप। Baladiya class के लिए आप जो website ओपन करेंगे बलदी ऐप लिख दीजिए गूगल पे। सेकेंड नंबर पे जो शो कर रहा है बलदी ऐप, ये website पे आप क्लिक कीजिए। यहाँ से आपका Baladiya class के बाद जो सर्टिफिकेट आपको मिलेगा, जो Baladiya class का आपका जो कार्ड बनता है वो आपको मिलेगा, वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। किस तरीके से डाउनलोड करेंगे वो देखते हैं। देखिए इस तरह का इंटरफेस है आपका बलदिया जो ऐप है या उसकी जो website है उसका इस तरह का कुछ इंटरफेस है। आप देख सकते हैं किस तरीके से आपको बहुत सी जानकारियाँ यहाँ पे मौजूद है। इंक्वायरी सर्विसेज का जो ऑप्शन है वहाँ क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपके सामने बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। लेकिन इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि किस तरीके से हम अपना जो Baladiya card है, जो इलेक्ट्रॉनिक हम डाउनलोड करना चाहते हैं, वो किस तरीके से डाउनलोड करेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है इंक्वायरी अबाउट हेल्थ स्टेटस, तो उस पर हमने क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है हेल्थ सर्टिफिकेट के स्टेटस का जो रिक्वेस्ट है उसके इंक्वायरी का, तो वहाँ पे आप उसको क्लिक कीजिए। वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आता है। अब यहाँ पे हमने कौन सा ऑप्शन चूज़ करना है उसके लिए आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइए। नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको तीन चार ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। आपके लिए जो आपने प्रिंट आउट निकालना है उसके लिए जो आपका ऑप्शन है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइए तो आपको नीचे यहाँ पे तीन चार ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। उसमें आप देख सकते हैं रिलेटेड सर्विसेज में, रिलेटेड सर्विस में आपको यहाँ पे cancellation of health card health certificate, print the digital health certificate, print the digital health certificate पे यहाँ पे स्टार्ट सर्विस पे आप क्लिक कीजिए। स्टार्ट सर्विस पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा। ट्रांसलेशन वाला ऑप्शन ऑन कर रखा है तो आपका यहाँ पे ट्रांसलेट हो जाएगा ऑटोमेटिक। अगर नहीं होता है तो देखिए यहाँ कंप्यूटर में आप राइट क्लिक करके ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश करेंगे तो आपका इंग्लिश में यहाँ पे आ जाता है। अगर फिर भी आपका इंग्लिश में नहीं आ रहा है तो जो पहला कॉलम है वहाँ पे आपने अपना इकामा नंबर डाल देना है और जो दूसरा कॉलम है वहाँ पे आपने रेजिडेंट आईडी का ऑप्शन जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। जो आपका दूसरे नंबर का ऑप्शन है रेजिडेंट आईडी का, वो आपने सेलेक्ट कर लेना और सर्च पे, यानी कि आपका जो लेफ़्ट साइड वाला जो बटन दिख रहा है आपने उस पर क्लिक करना है। वो मैं लेफ़्ट साइड इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर आपका अरबिक में ही है, ट्रांसलेट नहीं हो रहा है, तो लेफ़्ट साइड वाले बटन पर क्लिक कीजिए। आपका पूरा डेटा सर्टिफिकेट का यहाँ पे शो करता है और प्रिंट का ऑप्शन यहाँ पे आपको शो कर जाता है। तो वो पूरा डेटा आपने देख लिया, यानी कि आपका सर्टिफिकेट अवेलेबल है। अब आप यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो आपका कार्ड जो इलेक्ट्रॉनिकली जो आपका कार्ड यहाँ पे अवेलेबल है वो आप देख सकते हैं। प्रिंट पे क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आपके कार्ड के पास ये website आपको लेके आ जाएगी जो कि पीडीएफ में होगा। ऊपर आप देख सकते हैं प्रिंट का ऑप्शन है और सेव का ऑप्शन है, डाउनलोड का ऑप्शन है। तो सबसे पहले तो आप इसको डाउनलोड कर लीजिए, इन फ्यूचर आप चाहें तो प्रिंट करवा सकते हैं, ईजिली आपके लिए अवेलेबल रहेगा। जब तक वैलिड है ये कार्ड आपके पास सेव हो जाएगा। प्रिंट भी आप इसको कर सकते हैं, यहीं से आपने प्रिंट पे क्लिक करना है, प्रिंट कर लीजिए। डाउनलोड करना है, डाउनलोड करके कहीं भी आप चाहें वहाँ सेव कर सकते हैं। उसके बाद व्हाट्सएप पे, ईमेल के थ्रू कहीं भी आप उसको रख के सेव कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली ऐसी एक जानकारी वाली वीडियो में।